Hello agriculture students and horticulture students, आज का पॉडकास्ट नंबर तीन है और आज हम लोग बात करने वाले हैं गवर्नमेंट जॉब्स की, agriculture में गवर्नमेंट जॉब्स की। ये चीज़ें थोड़ी सी सुनने में आपको काल्पनिक लगे लगे कि ये रियलिटी नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ी देर सुन लेना, उसके बाद हम लोग बात करेंगे रियलिटी क्या है। सबसे पहले बात करते हैं क्या क्या गवर्नमेंट जॉब्स है। गवर्नमेंट जॉब्स की अगर आप लिस्ट देखोगे, अगर आप यूट्यूब पे सर्च कर लोगे ना कि government job after BSc agriculture और गूगल पे सर्च कर लोगे government job after BSc horticulture और agriculture, आपके सामने इतने ऑप्शंस मिल जाएंगे, इतने ऑप्शंस मिल जाएंगे। कहीं कहीं पे लिखा होगा पचास जॉब, कहीं पे लिखा होगा सौ जॉब, सौ गवर्नमेंट जॉब। लेकिन रियलिटी क्या है, पहले सुनिए गवर्नमेंट जॉब्स क्या क्या है। सबसे पहले तो agriculture फील्ड ऑफिसर का गवर्नमेंट जॉब होता है, जूनियर agriculture ऑफिसर होता है, उसके बाद रूरल डेवलपमेंट ऑफिसर होता है, फील्ड ऑफिसर होता है, agriculture ऑफिसर होता है, स्पेशलिस्ट ऑफिसर होता है, प्रोबेशनरी ऑफिसर होता है, और उसके बाद फिर यूपीएससी में आईएफएस हो गया, you IBPS SO हो गया, ये तो जॉब निकालता है, ibpsafo के इससे थोड़ा अलग रखते हैं। स्टेट फॉरेस्ट एग्जाम हो गया, यूजीसी नेट हो गया, नाबार्ड हो गया, नाबार्ड नाबार्ड का एग्जामिनेशन हो गया, इसके बाद आई साइंटिस्ट के पोस्ट हो गए। इतने सारे जॉब के वो आपको ऑप्शन बता देंगे कि आपको लगेगा भाई इसमें रियलिटी कहाँ है। रियलिटी ये है कि गवर्नमेंट ने agriculture तो बना दिया है, मतलब गवर्नमेंट ने agriculture का कोर्स तो स्टार्ट कर दिया है, लेकिन उनको यही नहीं पता है कि ये agriculture के बच्चे बीएससी करने के बाद करेंगे क्या। अगर आप रियलिटी की बात करोगे ना तो पूरे ईयर में, होल ईयर में थाउजेंड पोस्ट भी नहीं आते हैं agriculture स्टूडेंट्स के लिए। और हर साल कितने स्टूडेंट ग्रेजुएट हो रहे हैं, मतलब कम अगर अभी एवरेज कैलकुलेट करें तो कम से कम एक लाख दो लाख बच्चे तो निकल ही रहे होंगे हर साल bsc agriculture करके। ये दो लाख बच्चे जो है, तीन लाख बच्चे जो है, ये जॉब करने, ये एक स्पेशल कोर्स करके आ रहे हैं। मतलब ये इनका कोर्स का लेवल इतना हाई है कि ये agriculture में स्पेशलिस्ट है, लेकिन फिर भी ये जो है इनके लिए जॉब नहीं है। पूरे ईयर में वन थाउजेंड वैकेंसीज निकलती है, उसमें से फोर हंड्रेड वैकेंसीज अकेले ibpsafo की होती है। उसके बाद बात करते हैं अलग वैकेंसीज की, एफसीआई और नाबार्ड वगैरह की। एफसीआई का तो धीरे धीरे सिलेबस में इतना चेंज होते जा रहा है, कुछ दिन बाद वो भी agriculture के स्टूडेंट के हाथ से निकलने वाला है। उसके बाद बात करते हैं स्टेट गवर्नमेंट की। हर स्टेट का अपना प्रॉब्लम है, किसी भी स्टेट गवर्नमेंट में मतलब ऑनेस्टली एग्ज़ाम नहीं लिया जाता है agriculture स्टूडेंट का। कुछ स्टेट हैं अच्छे, जैसे तमिलनाडु हो गया, कर्नाटका हो गया, इनके जो स्टूडेंट्स हैं ना, इनको अच्छा खासा जॉब मिल सकता है अगर वो अपने स्टेट के एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन करें। महाराष्ट्र में भी पिछले साल शायद निकला था जॉब, लेकिन इस साल का तो नहीं पता निकला भी है कि नहीं निकला है। जो महाराष्ट्र के स्टूडेंट होंगे वो बताएंगे, ठीक है, कमेंट करके बता दीजिएगा। अब बात करते हैं राजस्थान वगैरह की। राजस्थान में भी जॉब निकलता है तो वहाँ भी कुछ अलग ही चंग पंगा लगा देता है कि सिर्फ आईसीआर वाले बच्चे दे सकते हैं, बाकी दे नहीं सकते। लेकिन फिर आईसीआर जब जॉब वैकेंसीज निकालता है तो उसमें वो बायोलॉजी वालों को भी ले लेता है।
मतलब आईसीआर जब जॉब वैकेंसी निकालेगा तो वो बायोलॉजी वाले स्टूडेंट्स को भी ले लेगा, लेकिन अदर स्टेट गवर्नमेंट का जॉब है उसमें नॉन आईसीआर बच्चे एग्जाम नहीं दे सकते। ये तो रियलिटी है। पूरे साल में वन थाउजेंड पोस्ट तो agriculture के निकलते नहीं है। गवर्नमेंट ने कोर्स बना दिया है, कोर्स डिज़ाइन कर दिया है और बच्चे बस फिरे फिर रहे हैं। और बताया जाता है agriculture में आने से पहले प्राइवेट कॉलेजेस जो है इतना बेवकूफ़ बनाते हैं agriculture स्टूडेंट्स को। वो बोलते हैं बाप रे इतना सीट है, इतना जॉब है कि आपने agriculture किया और आपको पकड़ के जॉब दे देंगे। इतने सारे पोस्ट खाली हैं, agriculture के बच्चे मिल कहाँ रहे हैं? मैंने सुना है अपने कानों से कि प्राइवेट कॉलेज के प्राइवेट कॉलेज के जो प्रोफेसर्स होते हैं, प्राइवेट कॉलेज के जो डायरेक्टर्स होते हैं, वो यहाँ तक कहते हैं कि बच्चे मिल कहाँ रहे हैं agriculture के। जैसे ही आपका बच्चा agriculture कंप्लीट करेगा, गवर्नमेंट में इतनी ज़्यादा जॉब वैकेंसीज है कि कहीं ना कहीं उनको जॉब मिल जाएगी। लेकिन रियलिटी क्या है? कुछ भी नहीं मिलता। बिहार यूपी जैसे स्टेट्स में तो वैकेंसीज ही नहीं निकलती। बिहार में तो पिछले पाँच साल से सुन रहा हूँ कि अब वैकेंसी निकलेगी, अब वैकेंसी निकलेगी, अभी तक नहीं निकली है। ये रियलिटी है। अब बात करते हैं स्टूडेंट्स करते क्या क्या है। पहली बात क्या करते हैं स्टूडेंट्स, एमबीए में बहुत स्टूडेंट को सुनोगे आपके एमबीए में जाना चाहते हैं। भाई एमबीए में भी जाना है ना आपको तो कैट के थ्रू जाओ। अगर आपने डायरेक्ट किसी एमबीए कॉलेज में एडमिशन ले लिया, आईसीआर के कुछ एमबीए कॉलेज तो अच्छे हैं, बाकी तो उसके भी बेकार है। अगर कुछ अच्छे कॉलेजेस को हटा दिया जाए तो बाकी सारे सेल्समैन बना रहे हैं, मैनेजर बना रहे हैं, वो वो आपको सेल्समैन बना रहे हैं। कैट के थ्रू जाओगे तभी आपको अच्छा प्लेसमेंट मिलेगा, अच्छा जॉब मिलेगा। अगर आपने डायरेक्ट किसी एमबीए कॉलेज में एडमिशन ले लिया तो बिलीव करो आप सेल्समैन बन जाओगे। बीस हज़ार पच्चीस हज़ार से ज़्यादा आपको कहीं किसी कंपनी में जॉब नहीं मिलना है। इसीलिए प्रिपरेशन करना है। अगर आप गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन कर रहे हो तो सेकेंड ईयर थर्ड ईयर से प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दो। और एमएससी, एमएससी के लिए सबसे ज़्यादा प्रवोक करते हैं प्राइवेट कॉलेज के प्रोफेसर्स। मैं उन प्राइवेट कॉलेज के प्रोफेसर से पूछना चाहता हूं, अगर आप एमएससी के लिए प्रवोक कर रहे हैं स्टूडेंट को कि जाओ एमएससी करो और जाओ पीएचडी करो, तो आप बता दो मुझे पांच जॉब, एमएससी के बाद पांच जॉब बता दो गवर्नमेंट सेक्टर में, या फिर प्राइवेट सेक्टर का ही आप गारंटी ले लो कि जॉब दिला दोगे आप एमएससी करने के बाद। नहीं लेगा कोई भी प्रोफेसर गारंटी। वो क्यों प्रवोक करते हैं स्टूडेंट को? उनको लगता है कि हमारे यहाँ से चार साल ग्रेजुएशन कर लिया, अब हम इनको कहाँ जॉब देंगे, इससे अच्छा है कि दो साल के लिए और फंसा देते हैं, एमएससी करवा देते हैं। मैक्सिमम प्राइवेट कॉलेजेस का कमीशन फिक्स होता है एमएससी के लिए। और अगर एमएससी करना भी है तो गवर्नमेंट कॉलेज से करो ना, काहे प्राइवेट कॉलेज में जाके इतना पैसा फेंक रहे हो आप? मैंने एमएससी का फीस सुना तो मेरा दिमाग चकरा गया। कई प्राइवेट कॉलेजेस की फीस दो दो लाख, ढाई ढाई लाख, तीन तीन लाख, चार चार लाख रुपए फीस है। आप कमेंट करके बताना कि आपके कॉलेज का एमएससी अगर आपने किया है तो कितना फीस दिया है। और मैं रियलिटी बताता हूँ, मैंने जब एमएससी किया है तो मैंने कितना फीस दिया है, मैंने चार हज़ार रुपये फीस दी है।
ठीक है, पाँच सौ रुपये अप डाउन रख लो, मुश्किल से चार से पाँच हज़ार के बीच में मेरा एमएससी का फीस कंप्लीट था दो साल का, क्योंकि मैं सेंट्रल कॉलेज से एमएससी किया हूँ। तो करना है तो सरकारी कॉलेज से करो ना, क्यों प्राइवेट कॉलेजेस के चक्कर में पड़ रहे हो? नेक्स्ट जो पॉडकास्ट बनाऊंगा ना मैं मैं तो पूरा प्राइवेट कॉलेज को ही एक्सपोज करने वाला हूँ, कैसे वो बच्चों को बेवकूफ़ बना रहे हैं agriculture के नाम पर, हॉर्टिकल्चर के नाम पर। agriculture एजुकेशन को धीरे धीरे इंजीनियरिंग के लाइन में ला के खड़ा कर रहे हैं ये। मतलब जैसे इंजीनियर के बच्चे, इंजीनियर के स्टूडेंट एक जोक बन के रह गए हैं पूरे सोसाइटी के लिए कि इंजीनियरिंग करने के बाद जॉब नहीं मिलता है, उसी तरह से उससे बड़ा जोक तो agriculture का एजुकेशन हो चुका है। यहाँ कौन सा जॉब मिल रहा है हमें? पूरे एक साल में एक हज़ार वैकेंसीज नहीं निकली है स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट की, लेकिन हर स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज और ये आईसीआर, रोज नया आईसीआर जो है रोज नया रूल निकाल रहा है कि नेचुरल फार्मिंग को ऐड कर दो, ऑर्गेनिक फार्मिंग को ऐड कर दो। अभी उन्होंने निकाला है कुछ नेचुरल फार्मिंग को सिलेबस में ऐड करने से, उससे क्या हो जाएगा? आप तो कंप्यूटर पढ़ा रहे हो, उसका उस कंप्यूटर का सिलेबस देखा है आपने? क्या कंप्यूटर का सिलेबस है वो? आज के टाइम का सिलेबस है वो? ये स्टूडेंट को जो है ना प्राइवेट कॉलेज और कुछ तो कुछ हद तक सरकारी कॉलेज भी मतलब ये कर रहे हैं। अब उसके बाद वो बात करते हैं इंटरप्रेन्योरशिप की, वो बड़ी बड़ी ट्रेनिंग देते हैं। कितने स्टूडेंट इंटरप्रेन्योरशिप में, सब स्टूडेंट बिजनेस करने के लिए बने होते हैं क्या? आप स्टूडेंट्स को तीन कैटेगरी में अगर डिवाइड करोगे तो एक स्टूडेंट होता है जिसको बिजनेसमैन बनना होता है, तो फिर भाई वो अगर उसको अगर बिजनेसमैन बनना है तो फिर वो जॉब वॉब के बारे में नहीं सोचता, वो फिर डायरेक्ट बिजनेस में ही लगा रहता है, वो गाय पालता है, ये करता है, वो करता है। जो किसान गाय पाल रहे हैं वो तो सुसाइड कर रहे हैं, आप agriculture स्टूडेंट को फिर से उसी फील्ड में खींच के लेके जा रहे हो कि आप बिजनेस करो। और रियल बैंक में चले जाओ, चप्पलें घिस जाएंगी लोन देने में, प्रोजेक्ट अप्रूव नहीं होगा, ठीक है। ये सब जो है ना बेवकूफ़ बनाने का एक तरीका है। ये स्टूडेंट को जो है ना agriculture को जो है धीरे धीरे इंजीनियरिंग के लाइन में लाके इन्होंने खड़ा कर देना है कि agriculture करके भी जॉब नहीं मिलता है। नाबार्ड वाले वैकेंसीज निकालते हैं, गिन के सौ डेढ़ सौ वैकेंसी निकालते हैं, सौ भी होता है कि नहीं होता है वो भी मुश्किल से होता है, ठीक है। उस सौ वैकेंसीज में भी वो बोलते हैं कि उसमें बायोलॉजी साइंस स्ट्रीम के जितने भी बच्चे हैं सब दे सकते हैं। अगर तुम्हें साइंस स्ट्रीम का ही लेना है तो तुम क्यों agriculture ऑर्गेनाइजेशन हो, तुम agriculture के बच्चों का कोर्स क्यों करवा रहे हो? आईसीआर, आईसीआर agriculture का सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, वो वैकेंसीज निकालता है और वो कहता है कि खाली agriculture वाले स्टूडेंट को, मतलब साइंस स्ट्रीम के जितने भी बच्चे हैं सबको लेंगे हम। तो तुमने क्यों खोल रखी है इतनी कॉलेजेस, आईसीआर कॉलेजेस क्यों खोल रखी है अगर तुम्हें सिर्फ साइंस स्ट्रीम के बच्चों को लेना है तो? आईसीआर से नेट करके बच्चे बैठे हुए हैं, उनको आईसीआर कॉलेजेस में जॉब नहीं मिल रही, यूजीसी नेट करके जो आ रहा है, सीएसआर नेट करके जो आ रहा है, उनको जॉब मिल रही है।
मतलब agriculture कॉलेजेस ही ईमानदार नहीं है agriculture के स्टूडेंट के लिए, agriculture के ऑर्गेनाइजेशन ही रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हैं agriculture के स्टूडेंट की, तो क्या होने वाला है। agriculture को जो है ना धीरे धीरे स्टूडेंट का क्रेज बढ़ा रहे हैं ये agriculture की तरफ। मतलब वो बोल रहे हैं कि और स्टूडेंट आओ और स्टूडेंट आए, इसका इस मतलब उनके लिए तो एक बिजनेस है, प्राइवेट कॉलेज और गवर्नमेंट के लिए भी, ठीक है, उनके लिए एक बिजनेस है स्टूडेंट। वो चाह रहे हैं स्टूडेंट को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को एडमिशन ले, फीस वसूले और फिर कंप्लीट कर दे, ठीक है, फीस ले, ज़्यादा से ज़्यादा फीस ले, और चार साल बाद क्या ही कर रहा है, उनको क्या मतलब है, उनको कोई मतलब ही नहीं है उससे। ऐसे ही इतने सारे बेरोजगार हैं, उसमें agriculture के भी स्टूडेंट बेरोजगार हो जाएंगे तो क्या ही फर्क पड़ जाएगा उनको। नेक्स्ट पॉडकास्ट जो होगा ना उस पर बात करेंगे इन प्राइवेट कॉलेजेस की, प्राइवेट कॉलेज कैसे लाखों लाख का फीस लेके स्टूडेंट को बे-, बेवकूफ़ बना रहे हैं ना। अगर आप प्राइवेट कॉलेज में पढ़ रहे हो तो अपना फीस जरूर कमेंट करना, कॉलेज का नाम कमेंट करना मत करना, लेकिन फीस जरूर कमेंट करना, ठीक है, कि कितना फीस दे रहे हो। नेक्स्ट वीडियो जो बनाऊंगा पॉडकास्ट इन प्राइवेट कॉलेज को एक्सपोज करने के लिए बनाऊंगा, और मैक्सिमम इसमें से प्राइवेट कॉलेज वो है जो नॉन आईसीआर कॉलेज है, जो ज़्यादा फीस ले रहे हैं। आप इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.